चैप्टर शुरू करेंगे वेटा हमारा जो की 29 जो चैप्टर है वो है बड़ा इंपोर्टेंट है क्योंकि आप अगर नीट देते हो तो उसके अंदर भी उसमें भी इसमें से आपके लगभग ये मान के चलो कि तीन या चार कॉशन इन टॉपिक्स में से होंगे जिसमें अलग-अलग ग्रंथियों के द्वारा इस्त्रावित हार्मों के बारे में पूछा जाता है तो जो बच्चे नीट एक्जाम देना चाहते हैं उनके लिए भी इंपोर्टेंट है इसके अलावा अगर आप 12 के बार जाके सब्जेक्ट भी चिंच कर लेते हो ना बायो क पूछे जाते हैं इसलिए इंपोर्टेंट है आई यह बास समझ में तो पढ़ना ज़रूरी है विटा तो हमारा 29 चैप्टर जो है वह मानों में रसायनी समन्वे मतलब जो कैमिकल्स होते हैं उनके बारे में रसायन का बात आ गई मतलब कैमिकल्स के बारे में पढ़ते तो अगर मनुश्य चीर्फ या तो हम आंगे पढ़ लेंगे यहां जो हारमों में पढ़ते हैं उनके बारे में पढ़ते हैं यहां हम बात करेंगे हार्मों काम क्या है और अगर वो हार्मोन नहीं होगा या ज्यादा हो जाता है तो वो कौन-कौन से रोग होते हैं उसके बारे में हम लोग इस पूरी ओवर ओल इस चैप्टर के अंदर क्या करने वाले हैं पढ़ने वाले हैं आरा है समझ में तो सबसे पहले देखो डेफिनेशन आती है अंतह स्त्रावी तंत्र क्या चीज़ होती है तो अंतह स्त्रावी तंत्र जो होता है हम बोलेंगे कि ग्रंथियों और अंगों से मिलकर बना तंत्र है जिसके द्वारा विबिन रासाइनिक प्रकरती वाले हार्मोन का निर्मान किया जता है क्या हो गया अंतह स्त्रावी तंत्र अंतह स्त्रावी तंत्र एक ऐसा तंत्र है यानि किस से मिलकर बना है अंग भी कह सकते क्योंकि जैसे हम लोग अंग देखते हैं तो ब्रशन हो गया और अंडाशे हो गया हम नर जनव तंत्र में जो अंग आते हैं उसमें पढ़तेां न लेगिन उनसे भी क्या होता है, हार्मोर्ण होते है, इसलिए यहाँ पर अंग वर्ड यूज़ किया जाता है, तो विबिन ग्रांति और अंगों का ऐसा समवू है, जो मिलकर क्या करते हैं कुछ पदार्तों का क्या करते हैं स्त्रावन करते हैं और वो जो पदार्त होता है जनरली क्या होता है हार्मोन होता है समझा गया तो यह अंतरस्त्रावी तंत्र है अब अंतरस्त्रावी जो तंत्र होता है अंतरस्त्राव शब्द का सबसे पहले वर्ड यूज किया गया नीक म अंतस्त्राव तंत्र के बारे में अध्यन करते हैं यानि अगर मैं कहूं कि जीव विज्ञान की वह शाखा जिसके अंदर अंतस्त्रावी तंत्र के बारे में या ग्रंतियों के बारे में हार्मोन्स के बारे में पढ़ा जाता है तो विज्ञान की वह शाखा कहलाती है वेटा ऐग के न्यूरो लोजीए ऐन तरह त्लबीकों कुछ कुन है या जनक कोन लலते हैं तो थोमस एडिसन तरह से अधरि प्विज्यान है उसका फादर कहा जाता है ज्यून कहा जाता है इंपोर्टेंट कोश्चन है ध्यान रखना एक एक नंबर के की अंतास्तुराव शब्द का प्रियोग क्लोड बनाट के द्वारा गया गया अब क्या होता है बिटा तंत्री का तंत्र और जो हमारा मस्तिक्स होता है उसका नियंत्रण होता है किसके उपर अंतास्त्रावी तंत्र के उपर अंतास्त्रावी तंत्र को रेगुलेट करने का काम किसका होता है तो अगर मस्तिक नहीं है तो अंतरश तरावी तंतर अपना वो नहीं कर पाएगा क्योंग demost रीक रहा है ổi है रहेँ कि और समझें तो अगर हम स्तंत्री का तंत्र और अंतरिस्टरावी से यह साक्षा के लाती है न्यूरो एंड्रो बहुत कम आ रही है आवाज कम है अभी भी कम है पिटा यस मैं आवाज का पुल ले बिटा नेटवर्क की वज़े से कम होगी तो देखो तंत्री का तंत्रे और जो अंत्रस्त्रावी तंत्र है अगर उसका साथ में हम अध्यन करते हैं तो विज्ञान की वोग शाखा क्या क्या के लाएगी न्यूरो एंड्रो क्राइनोलोजी जब हम दोनों भी को तंत्री का तंत्र को और अंतर स्रावी तंत्र को साथ में पढ़ते हैं और अगर अलग-अलग पढ़ेंगे तो तंत्री का तंत्र का अध्यन क्या कहलाता है निूरोलोजी कहलाएगा और अंतर स्रावी तंत्र का अध्यन कहलाएगा प्रोटीन के भी हो सकते हैं नेकिन जो सबसे पहले हार्मोन के बारे में बिटाया है कि हार्मोन है हमारे शरीर की विविन्दे क्रियाओं को उत्तेजित करने का काम करता है एक उत्तेजित की रूप में काम करता है यह सबसे पहले बोला स्टार्लिंग के द्वारा आरिवा समझ में हार्मोन को उत्तेजित पदाड किसने बताया स्टार्लिंग ने फिर स्टार्लिं और बैनलिस के द्वारा जो हमारी छोटेयात होती है उसका पार्ट होता है कौन सा ग्रेहनी ग्रेहनी की उपकला होती है जिसे कहा जाता है ये चैनलेशमा उसमें उसकी कोशिकाओं के द्वारा एक रिलीस किया जाने वाला हार्मोन ने जिसका नाम है सिउक्रेटी उसको बनाया ठीक है हार्मोन को उते चक पदाऊत बोला प्रुर स्टालिंग ने फिर उसके बाद इन दोरों वेज्ञानिकों ने मिलकर क्या किया छोटी आथ का पार्ट हैं हमारा ग्रहणी तो ग्रहणी जो होती है उस ग्रहणी के कि घ्रहणी की स्लेशd्व कला लाजू है उसके द्वारा एक हार इसकी जो कोशिकाई हैं स्लेश्मा कला की ठीक है आप लोगोंने पता है कि घ्रहणी को अगर पड़ाा को तो नहीं समझ में आई गा पेशिय इस्तर हो गया फिर अंद स्लेश्मिका हो गई अगर चैप्टर ध्यान से पढ़ा होगा जिस जिसने उसको तो याद आ जाएगा बाकी नहीं अगर पढ़ा होगा तो नहीं समझ में आएगा तो ग्रहनी की अगर हम अनुपरस्त काट काटते तो पहली लेर होती है सीरो जैसे आम ग्रहनी यानी छोटी आन्द का पहला पार्ट होता है घ्रहनी पीर आता है अगरे शुद्रान तो ग्रहनी को काटते हैं तो यह तीन मेलती है तो ग्रहनी की चैश्चमा कला है उसके कोशिकाओं के द्वारा एक हार्मॉन किया जाते है सीक्रेटिं तो इनोंने सब् को प्रथक किया ठीक है उस हार्मोन का नाम इम्म्यून ने दिया सीक्रेटीन और खोच की दोनों ने स्टार्लिंग और बैलिस के द्वारा नीट में आने वाला कॉशन है और आपके आपके पॉट्स के अंदर एक नंबर का कॉश्चन उचा जा सकता है कि सीक्रेटीन का प्रथ देखो बेटा डेक्स आता है कि अंतर स्त्रावी तंत्र जो है उसके अंदर जो ग्रंथियां होती है वो कितने प्रकार की होती है ग्रंथियां जो है वो तीन प्रकार की होती है पहली होती है बही स्त्रावी ठीक है कॉश्चन यहां से आ सकता है फिर आती है दूसरी अंतर स्त्रावी और तीसरी होती है मिश्रित ठीके टैंट से पढ़ रहे हो पहली बही स्त्रावी दूसरी अंतर स्त्रावी और तीसरी मिश्रित गंतिया क्या आएगा सिंपल साय अंतर पूछा जाता है अभी चार्ट आपको मैं बताऊंगी स्क्रीन पर देख लेना अंतर कैसे लिखने जनरली इन दोनों में कॉश्चन पूछा जाता है अंतर स्त्रावी बही स्त्रावी तो देखो आप देखोगे कि यह ग्रंथिया है ग्रंथिया होती क्या है कोशिकाओं का सम्मू होता है जो विशेश पदार्तों का क्या करता है तो कोशिकाओं का यह सम्मू जो है वो ही क्या होती है ग्रंथि होती है अब यह ग्रंथिया जो है वो तीन तरीके की है पहली है बही स्त्रावी दूसरी अंतर स्त्रावी और मिश्रिज याद रखने का अगर आप लेते हो तो आप लोग अगर इस स्कीन पर देखते हो तो पसीना निकलता है आखों में देखते हो तो आसू निकलते हैं तो यहाँ पर याद रखने का तरीका यह है कि ऐसी ग्रंथियां जो अपना जो भी पदार्थ बनाती है उसको नलीकाओं में सीक्रेट करती है यानि जैसे ये ग्रंती है तो ये इनसे एक नलीकाय निकलेगी ये नलीकाय बाहर शरी जैसे सपोज ये स्कीन है तो यहां पर यह श्वेद ग्रंथी होगी यानि जो पसीने का निर्मान करती है वो श्वेद ग्रंथी है अब इसमें नलीका होगी तो यह नलीका जाकर यह हमारी स्कीन है स्कीन के उपर यह छिद्र है इस छिद्र से क्या होगा छिद्र का मतलब इस नलीका का मूह ही है तो यह हमारी श्वेद गरंटी है श्वेद यानि जिससे पसीना निकलता है तो अंदर श्वेद गरंटी है पसीने का निर्मान हुआ ये पसीना जो है इस शिद्ल के माध्यम प útil की या बाहर तो यहां पर जो नलीकत पाये- यानि नलीकाओं से युक्त जो ग्रंतियां होती है वो क्या कहलाती है नलिकाओं के अंदर स्त्रावित करेगी और नलीकाओं की ठू हमारे शरीट से क्या होगा बाहर निकलेगा तो ये होती है हमारी बही स्त्रावी ग्रंथियां फिर आती है अंतर स्त्रावी ग्रंथियां तो अंतर स्त्रावी ग्रंथियां कैसी होती है नलीका विहीन होती है इनमें नलीकाओं नहीं पाई जाती ये अपना जो भी तरल वालोगी कोशिकाओं का समुए ग्रंथिये ठीके तो ये जो भी तरल स्त्रावित करेगी ये सीधा उसको किसमे डालेगी रक्त के अंदर जो डौरा के द्वारा जन्डरली जो केमीकल बनाया जाते हैं वह एंजाइमेटिक निचर के होते हैं अर्ट हैं गशां हार्मोन अभी हम किसके बारे में पढ़ रहें बुछ यहां पें हर्मोन की बात करेंगे तो अंतर स्त्रावी ग्रंतिया किसको सिक्रेट करती है हार्मोन को और हार्मोन हमारे शरीर से नलियों से बाहर नहीं निकलते है ना हमारे हार्मोन क्या होते है रक्त में मिक्स होते है और जो भी content होता है उसको किसमें डाल देती है रक्त में directly डालती है तो यह जिन परदार्टों का स्त्रवन करती है वो hormones होते हैं और यह जो होते हैं वो enzymes होते हैं उसके बाद अगर example लूँ बही स्त्रावी का तो श्वेद ग्रंती हो गई है ना दूसरी हो गई हमारी अश्रू ग्रंती जिससे आंखों से आसू निकलते हैं श्वेद ग्रंती में पसीना होता है अंतर अस्त्रावी के तो बहुत सारे examples है जो हम पढ़ने वाले जिसके फियूश ग्रंती हो गई है ना और भी हैं बहुत सा यानि दोनों करती है और भी काम करती है और इसका अगनाशय ग्रंथी अगनाशय ग्रंथी क्या करती है पाचक एंजाइम जो होते हैं उनका भी निर्मान करती है अगनाशेर इसके अलावा इसके द्वारा हार्मोस भी बनाये जाते हैं जब हम इसकी डीप स्ट्रक्चर पढशे तो हम समझ में आजाएगा इसके अलावा अगर मदे व्रशन और अंडाशेर शुक्राणों और निर्मान भी आपके प्लस हार्मोन में बनाते हैं नरों के अंदर दो हैं अट्रोजन और हार्मोन बनता है और मदाओं के अंदर दो हैं तो दोनों काम कर रही इसलिए अगनाशे हो गई व्रेशन हो गया उसके बाद अंडाशे हो गया यह सब किसकी एक्जामपल है मिश्रित ग्रंतियों के बिटा डिफ्रेंट समझ में आ गए क्या यह सब्सक्राइब आपको बेज भी दूंगी आइफिक शो नहीं हो रहा है चलो वैसे अंतर में जो है वो मिने बता दिये आपको नहीं शो हो रहा है इसके अंदर कि अधिनर के तो आपको यह डिफ्रेंस है उसके बाद देखो हम पहली ग्रंथी बिटा एक देख लेते प्यूश ग्रंथी हम नेक्स क्लास में पढ़ेंगे तो अभी हम लोग क्योंकि अंतरस्त्रावी तंत्र पढ़ रहे हैं तो देखो हाइपो थेलेमस पहली अंतरस्त्रावी ग्रंथी हम पढ़ेगे अधि आप लोगोंने अगर तंत्री का दंत्र वाला चैप्टर ध्यान से पढ़ा होगा तो उसके अंदर हमारी हाइपो थेलेमस अंतरस्त्रावी जो ग्रंथियां होती है उसमें पहली ग्रंथी हम लोग आज देख रहे हैं हाइपो थेलेमस ठीक है कहां होती है वेसे बात है मस्तिक्स में होती है मस्तिक्स में भी देखो कहां होती है तो मस्तिक्स के अंदर अगर हम बात करते हैं कि अग्रमस्तिक्स का पार्ट है और अग्रमस्तिक्स के तीन पार्ट होते हम लोगों ने पढ़ा था प्रमस्तिक्स जो सबसे बड़ा भाग होता है सेकिंड होता है ग्रान और तीसरा होता ह से और मससी स्थस्न तो अगर मस्थत ऑच के उजिन जो हम वह घ्रद अध्य यह टुशन में यह घ्रिजा तरीक्र meeन लॉचया जो बना है तो इसिएलों इस ए च होग already आया चessa ऑचली अतरी इस खुर्ज़ गालने हिस्सधान तृतिक तो मस्तिक्स का पाठ है और अग्रमस्तिक्स पश्च जो तीसरा पाठ है अग्रमस्तिक्स का उसके तृतिय निले का पीज का यह क्या करती है निर्मान करती है ठीके उसके बाद देखो हाइपो थेलेमस जो होती है इसके अंदर धूसर द्रवी के बने कुछ पिंडाकार सरचना पाई जाती है जिने हाइपो थेलेमेटिक केंडर कहा जाता है इन केंडरों के द्वारा विबिन्द जो है हार्मोन क्या किये जाते हैं बनाये जाते हैं बुक के अंदर आपके लाइन दी हुई है अगर देखते हो तो है न कि धूसर द्रवी के बने हुए केंडर पाये जाते हैं जिने हाइपो थेलेमेटिक केंडर कहते हैं इनके द्वारा हार्मोन रिलीज किये जाते हैं और हाइपो थेलेमस के द्वारा जो हार्मोन रिलीज किये जाते हैं वो दो तरीके के होते हैं पहला होता है मोचक हार्मोन और दूसरा होता है निरोधी हार्मोन ठीक है यह हार्मोन होते हैं अब हार्मोस जो होते हैं वो क्या करते हैं अगर मालों मोचक हार्मोन है तो यह प्यूश ग्रंती को क्या करेंगे प्यूश ग्रंती को अपने हार्मोन हम रिलीस करने के लिए capable बनाएंगे मतलब मोचक हार्मोन जब रिलीज होगे तो यह प्यूश ग्रंती जो इससे जुड़ी हो यह जैसे देखो यह मैंने हाइपो थेलेमस बना रखी है यहां पर एक धागे जैसी सहर अचना से यहां से जुड़ी होती है किससे यह प्यूश ग इसको इसके माध्यां से ईन शिराओं पते जो रख दोता है इसके माध्याम से जो हईपो थेलेमस जितने हां अर्मोन बनाती है वह deficiency मिलते हैं और पियुश की भी अगरपाली जो है वो अधितर हार्मोन रिलीस करती है समझा रहा है तो यहां पर पियुश ग्रंती के द्वारा जो हार्मोन होती है उनको रिलीस करने के लिए प्रेरित करती है मतलब रिलीस को होने के लिए बनाती है फिर निरोध करना मतलब रोकना अगर व्रादी हार्मौन प्युजघंती तो व्रादी मोचक हार्मौन इसके द्वारेmist किया जाएगा व्रादी फ्राष इसे हम कहेंगे ये पियुस व्रंति के द्वारा इस्तरावित व्रदी हार्मोन के इस्तरवन को क्या कर देगा रो पर देगा आरिवर्स समझ में तो फिर है रिलीस किये जाते हैं और निरोधी हार्मोन अगर आप अपकी बुक देखते हो तो उसके अंदर दे रखा है एक हो गया प्रोलैक्टिन मोचक हो गया प्रोलैक्टिन निरोधी हो गया है ना उसके बाद है थाइरो ट्रॉपिन हो गया और अर्टिको ट्रॉपिन हार्मोन हो गया मेलेटोनीन स्तरावित हार्मोन हो गया मेलेटोनीन निरोधी हार्मोन हो गया दे रखे मैं एक चार्ट दिया में नहीं दिया हुआ कि हाइपोथेलेमस जो है ना बेटा उसकी देखो इसको मैं फिर से बना देती हूं यह इनपंडी बुलम हो गया यह यहां पर हाइपोथेलेमस हो गई अब यह प्यूश ग्रंती की दो पालियां है अब देखो यह धागे के समाह सरचना इनपंडी बुलम है यह हाइपोथेलेमस है और यह प्यूश ग्रंती के दो पार्ट यह हैं दो पालियां पढ़ते हैं हम टेंट में पढ़ा है अग्रेपाली और योगी पश्रपाली है ना अग्रेपाली के द्वारा कई हार्मोन रिलीस कहीं हाइपोथेलेमस क्या करती है हाइपोथेलेमस कहीं इनुचक और निरोधी हार्मोन के अलावाए डोह connect और रिलीस करती है घ्क और oxytocine इनका क्या करती है निर्मान करती है ज्यान रखना रिलीज करने का काम तो पियुश्ट घंति करेगी इन दोनों हार्मोन को बनाना कौन करेगा hypo thalamus थाके कौन से हार्मोन है वैसोप्रेसीन ये मुत्र निर्मान की क्रिया में मदद करता है अभी जब हम पियुष ग्रंती पढ़ेंगे ना तो उसके इंदर इंके नाम आ जाएंगे ठीके लेकिन इनको बनाने का काम चुके हाइपोथले मस्ता है लेकिन यह यहां पर बना कर देख इसको देती है पियु ग्रंती में हम लोग पढ़ेंगे इनके काम भी पढ़ेंगे आरीवा समझ में लेकिन ध्यान रखना यह नीट में आने वाला कॉश्ट में नहीं दिया मैं कॉंसेप्ट क्लियर कर रही हूं कि अगर आपको कॉश्चन दो तरीकी करता है कि वैसोप्रेसीन इसको अगर शॉट यह उस पर डिपैंड करता है ठीक है जो भी आपको कॉश्चन पूछा जाए उससे ध्यान से पढ़ लेना समझ में आगया कि यह आपकी है इंफंडी बुलम के द्वारा पीश गंती से चूड़ी रहती है और पीश गंती जो है वो जो हार्मोन डिलीस करती है उनको Master of Master Glend के नाम से जाना जाता है एक नंबर के कॉश्चन इध्यान रखना कि Supreme Commander नाम से क्रिस गंती को जाना जाता है पर Master of Master Gland लेखो Master Grain कहा जाता है किसे पीउच ग्रंती को क्योंकि काफी हार्मोन रिलीज करती है यह पीउच ग्रंती और इसके द्वारा स्त्रावित होने वाले हार्मोन अन्य ग्रंतियों के जो हार्मोन होते हैं उनको रिलीज होने के लिए सब्सक्राइब करती है तो पीउच ग्रंती हमारी Master Grain के लाती है पर Master Grain भी किसके कंट्रोल में हाइपो थेलेमस के कंट्रोल है अब हाइपो थेलेमस मोचक और निरोधी हार्मोन नहीं रिलीज करेगी तो पीउच गंती अपना बहुत कर पाएगी क्या नहीं इसलिए हाइपो थेलेमस को क्या बोला जाता है Master of Master Grain एक नंबर का कॉश्यन है इसके अलावा इसका दूसरा नाम होता है सुप्रीम कमांडर बुक के अंदर दिया हुआ है देख लेना ठीक है तो यहां आपके यह हाइपो थेलेमस क्या होती है कंपीट होती है इसके बाद हम करेंगे वह इस मैं ठीक है एंड कर रही हो में मिटिंग इसके जो चैप्टर है वो देख लेना इसके नोट्स में आपको भेज दूँ है ठीक है इस मैं ठीक है